आशा करता हूँ, आप साब बहुत अच्छे होंगे, मैं रनाम है सिद्धान तक नहीं होतरी, स्टेडी ग्लोस पर आपको बहुत दोस्वागत है यह किम जोंगुन जो है, वो पगला गया है और मिसाइल जो है, वो फायर तो करी दी है जापान के उपर नहीं, जापान के उपर से गई है, मतलब जापान के उपर ही फायर किया एक तरीके से और आपको बता दू कि इससे बहुत बड़ी दिक्कत हो सकती थी, क्योंकि इंटरनाशनल लॉस के हिसाब से आप मिसाइल फायर नहीं कर सकते नौर्थ कोरिया किसी के कंट्रोल में है नहीं, दोस्तों लोगों की बैंड बजगी, लेकिन आपकी बैंड नहीं बजगी क्योंकि हमारी नवरातर सेल शुरू होगी है, परसो तक ये सेल है, रात बारा बज़े तक, दशेरा कूपन कोड आपको यूज़ करना है इसे नाकारे देश रहे, नौर्थ कोरिया जैसे, तब तो ये होके ही रहेगा, नौर्थ कोरिया में लोगों के हालात इतने बुरे हैं, आप टेस्टिमनी सुनिए, आप समझ लिजए कि दिन में चार बर मंदिर जाएंगे और दद बर प्रारतना करेंगे कि भग, शुकर है कि मैं भारत में हूँ, क्योंकि इतनी हालत खराब है वहाँ पे नौर्थ कोरिया की, वहाँ पे लोग, आपको पता हस भी नहीं सकते, अगर वो तेज हसते हैं तो कहीं पुलिस उठाके ले जाएं, तो ये समझी है, कि 2017 में इस तरीके का मिसाइल लौच तो लौच अब समझी है, कि इसमें ये इतना खतरनाव था, साइरेन बजने लगे, ऐसा पहले नहीं हुआ जापान में, साइरेन बजने लगे और लोगों से ये बोलने लगा कि बंकर में जाओ, जापान अमेरिका ने बंकर अंकर बनाए हुए, आपको पता है, कल कोगर उन्होंने ये सब किया हुआ है, वैसे ही से पड़ोसी तो करने ही पड़ेगा, उनाइटे नेशन नौर्थ कुरिया कुने दम प्रोहिट करता है कि आप बलिस्टिक और नुकलियर वेपन्स टेस्ट नहीं कर सकते हैं, नौर्थ कुरिया है, एह नीता फरजी की बाते, तो उ इसमें देश भी हमला कर सकता है, जापान भी चाता तो हमला कर सकता था, तो ये युद्ध का आवान होता है, एक तरीके से, लेकिन वही है कि जाधा तरदेश ऐसा नहीं करते हैं, पाई कौनी युद्ध करना चाता है, आज का समय अलग है, तो जाधा तरदेश बोलते हैं, Hokkaidu Island और Amori City में वो एकदम से उठे और देखा कि साइरेन बज रहा है पहले उनको लगा कि अच्छा अलार्म है ना ना ये जापान अलार्म बज रहा है क्योंकि साइरेन बज रहे हैं एक के बाद एक text में alerts आ रहे हैं कि underground, buildings, सब कुछ खाली कर दो बहुत दिक्कत हो जाएगी तो missile जो है समझे कि ये उपर से गई है और आप ये समझे कि ये भी था कि आप टुकड़े को देखते रहो टिकुड़े को कोई ऐसा और missile गिर जाए तेकिन ऐसा कुछ हुआ नहीं वो उपर से चली गई अच्छा हुआ अब यहाँ पे बात हो रही है कि चलो उपर से तो चली गई लेकिन दोस्तों अगर हमला हो जाता या अगर ये missile गलती से भी गिर जाती क्योंकि North Korea के engineering पे आप भरोसा कर सकते हो बिलकुल नहीं कर सकते हो ठीक है तब क्या होता तो लोगों का दिमाग तो बहुत जादा खराब है ही है ये एकदम उपर गई आप समझ रहे हो 1000 किलो मीटर इंटरनाशनल स्पेस टेशन से भी उपर गई और फिर तो इस तरीके का अरे मतलब ये वाली missile उपर ने गई इन्होंने ये टेस्ट किया है तो जापान के प्रधान मत्री फूमिया किशिडा ने यही बोला है कि वो आइलेंट बीहवियर है एक बात बताओ तुम किस से इसा बगवास कर रहे हो तुम ये किस से किसको दिखा रहे हो तुमाँ तुम जापान को समझते हो जापान ने वर्ल्ड वार टू के समय 1902 से लेकर 1945 तक कोरिया को तहस नहस कर दिया था अगर जापान अपनी पे आ गया तो ऐसे ऐसे वेपन मनाएगा अभी आप देख लो छोटा सा चार आइलेंड से मिलके बना हुआ देश वो कितना खतरना के एक के बाद है कि इन्वेंचन इतने वहां के लोग डिसेप्लेंड हैं, सेल्फ डिसेप्लेंड उनने इतना है कि अगर वो अपने पे आगए तो ऐसी की तैसी कर देगा जापान, आप समझे रहो पूरी दुनिया की अभी अमेरिका जापान को सपोर्ट करता है, कि तुमारे उपर कोई हमला हो रहा है तो हम हैं, तुम परचान मत हो 1945 क्योंकि हिरोशिमा और नागा साकिप बॉंग गिरा दिया, अमेरिका ने तो एक प्राश्यत है, कि हम तुमारे साथ है प्राश्यत आश्यत क्या है, सब यहां पे पैसे काई हिसाब किताब है, ठीक है कि तुम अपने उपर फोकस करो, बाकी देख लेंगे हम हमला हमला, लेकिन अगर मान लीजे, कि जापान देके इन्होंने बोला है कि हम अपनी counter-attack capabilities बढ़ाएंगे तो समझ नहीं, North Korea, South को दिखेंगे नहीं कहीं, चाइना ही ना, है ना तो यह समझी आप, अमेरिका ने रिस्वांस की बात करें, तो यहां पे जो एड्रियन विल्सन है, वाट्सन है United Nations Security Council की spokesperson, उन्होंने बोला है कि यह बहुत ही ज़्यादा और South Korea, इन तीनों ने एक joint military exercise की तो अब उसमें जो है, वो Japan तिल में लाया हुआ है यहां पे North Korea तिल में लाया हुआ है पिछले अभी हफते North Korea ने दो rocket और fire किये थे, तो यह समझी है कि बड़ी मुश्किल है ठीक है, और जब से यह हुआ है तब से किम जोंगों यह बोलें कि कुछ ना कुछ तो करना पड़ेगा तो अब इन्होंने कर दिया फिलहाल आपको बता दू कि nuclear test लगातार होते रहते हैं North Korea में 2006 से लिकर 2017 तक 10 सालों में इन्होंने लगबग हर एक missile का परिक्षण किया किसी दिन North Korea के पास कितनी सारी missile हैं यह मैं सब आपको बताऊंगा ठीक है North Korea, Korea के एक दुश्मनी भी है जापान से South Korea भले ही जापान अभी साथ है लेकिन देखें यह कोई नकार नहीं सकता कि जापान ने जो Koreans के साथ किया, जापान ने सब के साथ South East Asian के साथ जो बरवरता की है Comfort Women पे अभी तक वाप माफी नहीं मांगिये तो वो सब यादे जो है न वो ताजा है तो यह लेचर था लेकिन दोस्तों इससे हरकम पमच गया है और पूरी दुनिया में भी हरकम पमच गया है कि भाईया यह क्या हो रहा है यह तो बैंड ही बजा देंगे North Korea को कुछ न कुछ उसका करना पड़ेगा परना किसी दिन बहुत बड़ा हाथसा हो सकता है खुछ रहेगे परते लिए देसे सिद्दान तक नियोतरी signing off